हेलो दोस्तों, आज हम हाजिर हैं एक्सरसाइज 8.4 के शेष प्रश्न को लेकर। शेष प्रश्नों को लेकर। शेष प्रश्न कौन से हैं? एक्सरसाइज 8.4 का जो पांचवा क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उसके 10 पार्ट हैं। वे काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो बोर्ड एग्जाम के दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इनको आप 100% लर्न कर लेना है, सीख लेना है, उनका अध्ययन कर लेना है। इनमें से बोर्ड एग्जाम में लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस फंसने के चांसेस 99% हैं। तो चलते हैं और शुरू करते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन दिया गया है, सिद्ध कीजिए। इनमें सभी को प्रूफ देना है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं cosec theta minus cot theta का होल स्क्वायर लिखा गया है, cosec theta minus cot theta का whole square equal to one minus cos theta by one plus cos theta. तो लेफ्ट हैंड साइड के इक्वल राइट हैंड साइड को लाना है या राइट हैंड साइड के इक्वल लेफ्ट हैंड साइड को लाना है। देखिए, आ, किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए गणित में दो पद्धतियां अपनाई जाती हैं, एक है आगमन, दूसरी है निगमन। एक बड़े से छोटे की ओर चलता है, दूसरा छोटे से बड़े की ओर चलता है। हम यहाँ से शुरू करेंगे तो बड़े से छोटे की ओर चलेंगे और यहाँ से शुरू करेंगे तो छोटे से बड़े की ओर चलते हैं। तो दोनों काम हम कर सकते हैं, चाहे इस पक्ष से इस पक्ष को सॉल्व कर सकते हैं, चाहे इस पक्ष से इस पक्ष को सॉल्व कर सकते हैं। तो जो भी आसान लगता है। चलिए हम शुरू करते हैं एल एच एस से। तो हम लिखेंगे एल एच एस। अब एल एच एस में जो लिखा गया है कि cosec theta minus cot theta का होल स्क्वायर। अब इसको आप ओपन करेंगे तो a minus B के होल स्क्वायर की तरह ओपन करेंगे। जब a minus B के होल स्क्वायर की तरह आप ओपन करेंगे तो ये चीज़ जो यहाँ पर आ जाएगी। और इसके पहले एक सबसे ज़रूरी बात जो है, हमने बताया है कि साइन और कास के अलावा कोई अन्य त्रिकोणमिति निष्पत्ति आ जाती है तो सबसे पहले उनको साइन और कास के रूप में चेंज कर लेना चाहिए, तब सोल्यूशन आगे बढ़ाना चाहिए ताकि उसका हल काफ़ी आसान हो जाए। तो हम यहाँ पर कॉसेक को बदल लेंगे वन बाई साइन में, हम लिखेंगे वन बाई साइन ए और काट को बदल लेंगे कॉस ए नहीं, ये थीटा लिखा हुआ है, साइन थीटा, और ये बदल लेंगे cos theta by sine theta के रूप में। हम यहाँ पर देख रहे हैं कि दोनों का हर बराबर है तो इनको हम घटा लेंगे, लिख लेंगे वन माइनस कॉस थीटा और नीचे लिख लेंगे साइन थीटा का होल स्क्वायर। अब इनको आगे बढ़ाएं तो जैसे अंश बटे हर का होल स्क्वायर है तो अंश का स्क्वायर बटे हर का स्क्वायर ऐसा भी कर सकते हैं। तो हो जाएगा वन माइनस कॉस थीटा का होल स्क्वायर और नीचे हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा। अब इसको हम लिख सकते हैं one minus cos theta into one minus cos theta. इसका क्या मतलब हुआ, मतलब ए स्क्वायर को लिखा जा सकता है ए गुणे ए। तो वही काम यहाँ पर साइन स्क्वायर थीटा को लिखा जा सकता है one minus cos square theta, यह भी फार्मूला है। अब आगे बढ़ेंगे One minus cos theta into one minus cos theta. Solution आ चुका है बच्चों। अब वन को लिखेंगे हम वन का square minus cos square theta, क्या हो गया A square minus B square. जब A square minus B square हो गया तो इसे एक बार जोड़िए एक बार घटाइए, और ऊपर लिखा गया है पहले से ही one minus cos theta into one minus cos theta, और नीचे हो गया है one minus cos theta into one plus cos theta. अब देखिए वन माइनस कॉस थीटा से वन माइनस कॉस थीटा कट गया और यहाँ पर बच गया है वन माइनस कॉस थीटा और पूरे का बटा वन प्लस कॉस थीटा। यही तो था आर एच एस, क्यों? यही हमको प्रूफ देना था। एक बार फिर से कॉसेक थीटा को हमने लिख लिया है one by sine theta, cot theta को लिख लिया है cos theta by sine theta. दोनों का हर बराबर था इसलिए दोनों का बटा एक करके हमने लिख लिया है साइन थीटा। अब अंश बटे हर का होल स्क्वायर का मतलब होता है अंश का स्क्वायर बटे हर का स्क्वायर, तो वन माइनस कॉस थीटा का होल स्क्वायर और बटे हो गया साइन स्क्वायर थीटा। तो होल स्क्वायर को लिखा जा सकता है, मतलब ए स्क्वायर को लिखेंगे ए गुणे ए, और साइन स्क्वायर थीटा बराबर होता है one minus cos square theta. और यहाँ पर वन को लिख लिए हैं वन का square minus cos square theta. अब A square minus B square मतलब A minus B into A plus B, ऊपर वाला ज्यों का त्यों है, इससे कैंसिल हो गया, वन माइनस कॉस थीटा बटे वन प्लस कॉस थीटा बच चुका है। तो ये है क्वेश्चन नंबर फाइव के पहले पार्ट का सोल्यूशन। उम्मीद है अच्छे से समझ में आया होगा। अब हम देखें, देखते हैं पार्ट सेकंड। पार्ट सेकंड जो लिखा गया है यहाँ पर ये है एल एच एस में, एल एच एस में लिखा गया है cos A by one plus sine A, और यहाँ पर फिर लिखा गया है one plus sine A by cos A. यहाँ पर सोल्यूशन के कई रास्ते हैं। अब उसमें से एक रास्ता हमारा ये है कि हम क्या करें, इसके संयुग्मित से ऊपर नीचे गुणा कर लें, फिर इनका आपस में गुणा कर लें, ऐसा भी हो सकता है। अन्यथा इसके अलावा सबसे आसान तरीका जो होगा हम वो अपना लेंगे। चलिए हम सबसे आसान तरीका अपना लेते हैं। तो इसका गुणा यहाँ करिए, इसका गुणा यहाँ करिए, इन दोनों का आपस में करिए, इससे ईजी और कुछ होगा ही नहीं। तो हम यहाँ गुणा करेंगे कास ए गुणे कास ए, तो क्या हम कहेंगे इसके हर से इसके अंश में, इसके अंश हर से इसके अंश में गुणा करने पर तो मिल जाएगा कास स्क्वायर ए प्लस इसका यहाँ गुणा करिए तो हो जाएगा वन प्लस साइन ए का होल स्क्वायर, और नीचे क्या हो जाएगा one plus sine A into cos A. देखिए हमें जो सोल्यूशन में लाना है आर एच एस में, वो लाना है टू सेक ए। अब ये वाला कास ए ऊपर चला जाएगा तो बन जाएगा सेक ए, इतना तो हमको मिल चुका है। ऐसे ही आगे बढ़ना चाहिए। इतना हमको मिल चुका है तो इनका हम आपस में गुणा नहीं करेंगे तो ए वाला भी कहीं ना कहीं कट जाएगा। अब आगे लिखते हैं, ए है कास स्क्वायर ए प्लस यहाँ पर क्या कर रहे हैं, ए जो लिखा है वन प्लस, मतलब कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर, मतलब A square plus B square plus two A B, two sine A into one. अब आगे बढ़ें तो नीचे लिखा है one plus sine A into cos A, A हो गया। अब आगे cos square A plus sine square A एक साथ रख लेते हैं, तो cos square A plus sine square A, one का स्क्वायर होगा वन, इनका गुणा करेंगे तो होगा केवल टू साइन ए, और जो नीचे लिखा गया है one plus sine A into cos A, ऐसा। अब cos square A plus sine square A का मान वन होता है, one plus one plus two sine A, ऐसा। और नीचे लिखा है one plus sine A into cos A. अब आगे एक एक को जोड़ दें तो हो जाएगा दो प्लस दो साइन ए। अब नीचे जो लिखा है one plus sine A into cos A. अब इसके बाद हम देख रहे हैं यहाँ पर वन प्लस साइन ए जो लिखा है, वन प्लस साइन ए तो ऊपर भी आ सकता है यदि हम टू को कॉमन ले लें तो कॉमन ले लीजिए। जब हम टू को कॉमन ले लेंगे आ जाएगा वन प्लस साइन ए और नीचे आ जाएगा one plus sine A into cos A. और नहीं आ रहा। अब क्या हो रहा, ये थीटा नहीं है, ऐसा नहीं समझ लेना कि थीटा हो गया, थीटा नहीं है, ये ओ है, इससे कैंसिल हो गया। कॉस को ऊपर ले जाइए, बन जाएगा सेक ए, मिल गया टू सेक ए, यही है हमारा आर एच एस। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव का तीसरा पार्ट। इसमें लिखा गया है tan theta by one minus cot theta plus cot theta by one minus tan theta equal to सिद्ध करना है one plus sec theta into cosec theta. तो हम चाहे एल एच एस लेकर आर एच एस ले आएँ और चाहे आर एच एस लेकर एल एच एस ले आएँ, तो हम यहाँ पर लंबे से छोटे की ओर चलते हैं, मतलब बड़े से छोटे की ओर चल रहे हैं और एल एच एस से लेना शुरू करेंगे। अब एल एच एस लिखा है tan theta by one minus cot theta plus cot theta by one minus tan theta. अब सोल्यूशन को आसान करने के लिए इस tan और कॉट को हम बदल लेंगे साइन और कॉसेक में, तो साइन और कॉस में। तो यहाँ पर लिखते हैं, ऊपर जो लिखा गया है tan को आप लिख लीजिए sine theta by cos theta और नीचे one minus cos theta upon sine theta. फिर ये चीज़ जो यहाँ है प्लस करके ये लिखा है Cos theta upon sine theta और नीचे one minus sine theta upon cos theta. अब आगे देखिए, ऊपर लिखा है sine theta by cos theta, sine का गुणा एक में करेंगे तो हो जाएगा sine theta minus cos theta और पूरे के बटे आ जाएगा साइन थीटा, प्लस यहाँ पर कॉस थीटा बटे साइन थीटा, कॉस का गुणा एक में करेंगे कॉस थीटा एक के cos theta minus sine theta और नीचे आ जाएगा कॉस थीटा। इतना होने के बाद देखिए भाग को आप गुणे में बदल लीजिए तो ए वाला ऊपर चला जाएगा, ए वाला नीचे चला जाएगा, तो हम कर लेंगे साइन थीटा बटे कॉस थीटा, गुणा जब करोगे तो ये अंश का हर और हर का अंश बन जाएगा, ऊपर चला जाएगा साइन थीटा और नीचे आ जाएगा sine theta minus cos theta. और प्लस यहाँ पे ये जो लिखा गया है cos theta by sine theta, गुणा करोगे तो कॉस थीटा ऊपर चला जाएगा और नीचे आ जाएगा cos theta minus sine theta. ये तो काफ़ी सिंपल प्रोसेस था, अभी तक तो हमने केवल सरल ही किया और कुछ किया नहीं है। अब साइन का गुणा साइन में होगा और इनका गुणा आपस में होगा, गुणा करना नहीं है, केवल हम जैसे दिखाएंगे ब्रैकेट में रखकर, फिर इनका गुणा इनके साथ होगा। अब आगे बढ़ेंगे तो हम देख रहे हैं कि साइन थीटा गुणे साइन थीटा हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा और नीचे cos theta into cos theta into sine theta और फिर इसमें गुणा है माइनस कॉस थीटा का। ये जो बीच में माइन मतलब ये cos theta minus sine theta लिखा हुआ है, अगर हम इनको यहाँ ले आएँ, कहने का मतलब माइनस कॉमन कर लें, क्या कर लें, माइनस कॉमन कर लें, तो जब माइनस कॉमन कर लेंगे तो ये साइन आगे आ जाएगा, कॉस पीछे चल चला जाएगा और जो प्लस है वो माइनस बन जाएगा और मिल जाएगा माइनस कॉस स्क्वायर थीटा और नीचे आ जाएगा sine theta into sine theta minus cos theta. ऐसा हो गया। अब देखिए हमने यहाँ माइनस क्यों किया है, हमने माइनस इसलिए किया है, चलिए अभी माइनस नहीं यहाँ करते हैं, हो सकता है आपको ना समझ में आया हो। अभी इसको हम प्लस करके यहाँ पर cos theta minus sine theta ही लिखे रहते हैं। अब आगे, अब की बार करेंगे, यहाँ पर साइन थीटा, देखिए अब हर हमको बराबर करना है, हर हमको बराबर करना है, तो सबसे पहले हर को बराबर करने के लिए नीचे कोई एक पद एक समान करिए। तो ये जो लिखा गया है sine theta minus cos theta, तो यहाँ से ये जो माइनस है उसको यहाँ ले आइए, तो ये हो जाएगा माइनस कॉस स्क्वायर थीटा और ये बन जाएगा Sine theta into sine theta minus cos theta. जो लिखा था cos theta minus sine theta, अब वो हो चुका है sine theta minus cos theta. अब इसके बाद देखिए ये दोनों पद एक जैसे हैं, यही दोनों डिफरेंट हैं, तो इसका गुणा यहाँ करिए, इसका गुणा यहाँ करिए, ए एक समान आ जाएंगे, तो हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा गुणे साइन थीटा, तो हो जाएगा साइन क्यूब थीटा, और इसका गुणा यहाँ करोगे तो हो जाएगा कॉस क्यूब थीटा, और यहाँ मिल जाएगा sine theta into cos theta into, ये वाला तो एक जैसा है, sine theta minus cos theta. जैसे हम एलसीएम लेते थे उसी तरह से एक बार और समझेंगे इस स्टेप को। इसका गुणा यहाँ करेंगे, इसका गुणा यहाँ करेंगे, ये, ये दोनों तो एक जैसे हैं तो कोई बात नहीं, उनको हम पहले ही रख लेंगे और साइन थीटा कॉस थीटा का आपस में गुणा कर देंगे। अब ये बन चुका है A cube minus B cube. A cube minus B cube बराबर क्या होता है, A cube minus B cube बराबर होता है A minus B into A square plus B square plus A B, यही होता है, बस यही फार्मूला हमको लगाना है। यहाँ मिल जाएगा sine theta minus cos theta, और फिर गुणा करेंगे ए स्क्वायर, तो हो जाएगा sine square theta plus cos square theta plus sine theta into cos theta, ऐसा। अब नीचे क्या लिखेंगे, sine theta cos theta into कहेंगे sine theta minus cos theta. तो sine theta minus cos theta, sine theta minus cos theta, ये दोनों कैंसिल हो गए, और sine square theta plus cos square theta को लिख लेंगे वन, और ए आ जाएगा one plus sine theta into cos theta, और नीचे क्या आएगा sine theta into cos theta. अब इस हर का वितरण कीजिए, मतलब इतने बटे इतना प्लस इतने बटे इतना, ऐसा करेंगे तो ये हो जाएगा one by sine theta into cos theta plus ऊपर कहेंगे sine theta into cos theta by sine theta into cos theta. अब जब साइन थीटा से कॉस थीटा को काट देंगे तो ये कट जाएगा आपस में, बन जाएगा वन, क्या हो गया वन, और ये साइन ऊपर जाएगा बन जाएगा कॉसेक, और कॉस ऊपर जाएगा बन जाएगा सेक, तो हो जाएगा sec theta into cosec theta. हम लिख लेंगे चूंकि साइन थीटा बराबर होता है वन बाई कॉसेक और फिर कॉस थीटा बराबर होता है वन बाई सेक, यही तो क्या है आर एच एस। एक बार और, बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए केयरफुली इसको देखिएगा। यहाँ पर एल एच एस हमने लिया है, टेन को लिख लिया है साइन बाई कास, काट को लिख लिया है कास बाई साइन, काट को लिखा है कास बाई साइन, टेन को लिखा है साइन बाई कास। फिर क्या किया है, इसका गुणा यहाँ कर लिया, ऊपर वाला भी वैसे ही रखे हैं, इसका गुणा यहाँ किए हैं साइन का sine theta into cos theta, नीचे साइन थीटा, इसका गुणा यहाँ कर लिए हैं, ऊपर वाला तो वैसे ही रखेंगे, कास थीटा गुणे एक कास थीटा माइनस फिर हो गया है ये sine theta by cos theta. फिर उसके बाद अब इस वाले भाग को हमने गुणा में बदला है तो ये हर चला गया है ऊपर और अंश आ गया है नीचे, वही काम यहाँ भी किया गया है। अब इनका आपस में गुणा करोगे, साइन गुणे साइन बराबर साइन स्क्वायर थीटा और ये हो गया है हमारा कास थीटा। फिर उसके बाद कास थीटा गुणे sine theta into cos theta, इसको हम पूरा कंप्लीट गुणा नहीं करेंगे। यहाँ जो प्लस था ये लिखा है कास थीटा, ये क्या लिखा है कास थीटा, ये जो प्लस था जब माइनस कॉमन कर लेंगे तो प्लस बन जाएगा माइनस, माइनस बन जाएगा प्लस, तो ये हो गया माइनस और ये आ गया प्लस में, ये चला गया माइनस में। फिर इसका गुणा हमने यहाँ किया, इसका गुणा हमने यहाँ किया, इनको फिर आपस में कर लिया, तो ऐसा हो गया। देखिए साइन थीटा कास थीटा एक ही जैसे हैं, तो जैसे हम एलसीएम लेते हैं वही प्रोसेस यहाँ पर किया गया है। तो यहाँ पर हो गया है साइन थीटा गुणे साइन, इसका जो डिफरेंट होता है उसी से तो गुणा किया जाता है, जो एक जैसा होता है उसका आ, मान दोनों में एक साथ है उसे रख लिया जाता है। चाहते तो हम इसको अलग से कॉमन करके भी लिख सकते थे। तो साइन थीटा गुणे sine square theta sine cube theta, cos theta गुणे cos cos square theta cos cube theta, A cube minus B cube बराबर होता है A minus B into A square plus B square plus A B. और फिर यहाँ पर ऐसा है, नीचे वाला तो वैसे का वैसे ही रख लिया गया है। फिर A cube minus B cube का फार्मूला लगाया, ए आ गया। फिर ए वाला इस टर्म से कट गया है और sine square theta cos square theta जोड़े तो एक हो गया, ऊपर साइन थीटा कास थीटा लिखा ही है ए। अब हर का वितरण करें किए हैं हम, जब वितरण किए तो एक बटे इतना इतने बटे इतना, ए वाला कैंसिल होकर वन हो गया है, साइन गया ऊपर कॉसेक, कॉस गया ऊपर सेक, और यही हमारा आर एच एस था, ये जो है प्रूफ हो चुका है। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव का चौथा भाग। इसके एल एच एस में लिखा गया है one plus sec A by sec A is equal to sine square A by one minus cos A, ऐसा लिखा गया है। अब इसको हमें दोनों पक्षों से सॉल्व करना पड़ेगा, मतलब एक बार एल एच एस को सॉल्व करके लाएंगे कुछ आएगा, उसके बाद आर एच एस को सॉल्व करेंगे कुछ आएगा, तो वही दोनों फिर क्या होंगे आपस में बराबर होंगे। तो हम लिखते हैं एल एच एस, और एल एच एस में लिखा गया है one plus sec A by sec A. अब क्या करिए आप, इसका मतलब हरों का वितरण कर लीजिए। ए है वन बाई सेक ए Plus sec A by sec A. अब सेक से सेक हो जाएगा कैंसिल और यहाँ पर मिलेगा सेक ए, और ए जो वन लिखा गया है इस वन को मतलब ए कट जाएगा और आ जाएगा वन, सेक ए चला जाएगा ऊपर और बन जाएगा cos A, cos A plus one. क्या हो चुका है? Cos A plus one. इसको एक तरह से और आसानी से हम सॉल्व कर सकते हैं इसी में। जैसे हमने अभी आपसे क्या कहा, हमने ये कहा कि इसका एल एच एस एक बार सॉल्व करेंगे कुछ आएगा तो वो आ चुका है जितना आना चाहिए, आर एच एस को सॉल्व करेंगे कुछ आएगा तो वो होगा, उसके बाद दोनों आपस में बराबर होंगे। लेकिन अगर हम चाहें तो इसी को सॉल्व करते करते आर एच एस तक पहुंचा सकते हैं। देखिए कैसे पहुंचा सकते हैं। अब ये जो लिखा गया है कॉस ए प्लस वन, इसको हम लिख सकते हैं वन प्लस कॉस ए, और इसके बाद इसी में वन माइनस कॉस ए से गुणा कर दीजिए और वन माइनस कॉस ए से भाग कर दीजिए। तो यहाँ पर जब आप गुणा भाग करोगे तो a plus b into a minus b equal to हो जाएगा a square minus b square, और नीचे लिखा गया है वन माइनस कॉस ए, ऐसा वन माइनस कॉस ए। अब वन स्क्वायर को लिखा जा सकता है one minus cos square A. आपको समझ में आ रहा होगा, अब तो आ ही चुका है, तो ए हो गया है यहाँ पर। अब one minus cos square A बराबर होता है साइन स्क्वायर ए, तो आ जाएगा साइन स्क्वायर ए और नीचे लिखा है वन माइनस कॉस ए, यही तो आर एच एस है, sine square A by one minus cos A, ये है हमारा आर एच एस। बस एक स्टेप हमको यहीं ध्यान देना है कि यहाँ पर आप मल्टीप्लाई करोगे वन माइनस कॉस ए से वन माइनस कॉस ए से गुणा और गुणा गुणा के बाद भाग करेंगे। यदि हमको भूल गया किससे यहाँ गुणा करना था किससे हमें भाग करना था, बस यही देख लेना कि नीचे क्या लिखा गया है तो नीचे वही आना चाहिए। अगर उससे हम भाग करते हैं तो उससे हमें गुणा भी करना ही पड़ता है। यह तो मैथमेटिक्स का बेसिक रूल है। इसके बाद हम देखेंगे पांचवा क्वेश्चन नंबर फाइव का पांचवा पार्ट जो है, ये लिखा गया है cos A minus sine A, लिखा गया है L H S cos A, यहाँ से लिखते हैं cos A minus sine A और फिर लिखा है प्लस वन और नीचे लिखा है cos A plus sine A और फिर लिखा है minus one. Question number five कुछ उसी तरह का क्वेश्चन है जैसे एग्जाम्पल नंबर फिफ्टीन था। तो एग्जाम्पल नंबर फिफ्टीन में यहाँ पे प्रूफ करना था one by one by sec A minus tan A.
जब सेक और टेन सिद्ध करना था तो हमने वहाँ पर कॉस से भाग दिया था, उसी के टाइप का यह क्वेश्चन है। कॉसेक और काट सिद्ध करना है तो हम यहाँ पर साइन से भाग दे देते हैं। तो हम यहाँ लिखेंगे कि साइन ए से क्या अंश व हर दोनों में भाग करने पर, तो आप भाग करेंगे साइन ए से। जब आप साइन ए से भाग करोगे तो हो जाएगा कॉस ए और बटा sine A minus sine A बटा कॉस ओ साइन ए और फिर वन बाई साइन ए ऐसा, और नीचे जो है कॉस ए बटा sine A plus sine A बटा sine A minus one by sine A, ऐसा हम लिख लेंगे। उसके बाद ये जो कास बटे साइन है ए बन जाएगा कॉट ए, साइन से साइन कैंसिल हो जाएगा, मिल जाएगा वन, और ये साइन ऊपर चला जाएगा, मिल जाएगा कॉसेक ए, क्या मिल जाएगा कॉसेक ए। और यहाँ नीचे कॉस बटा साइन करेंगे तो ये हो जाएगा कॉट ए, और यहाँ पर साइन में साइन प्लस वन और ये मिल जाएगा माइनस कॉसेक ए, ऐसा हो गया है। अब यहाँ पर कुछ विशेष चीज़ें हैं, हम यहाँ पर क्या करेंगे, ये जो माइनस वन है पीछे कर लेंगे, प्लस वन को पीछे कर लेंगे, तो ए मिल जाएगा हमारा cot A plus cosec A minus one और नीचे मिलेगा cot A minus cosec A plus one. अब एक काम करिए, यही जो लिखा है cot A minus cosec A, इसी से ऊपर और नीचे दोनों गुणा कर दीजिए। तो ऊपर जब हम गुणा करेंगे, ऊपर हम लिखेंगे कि cot A minus cosec A, इससे गुणा करेंगे और इसी से नीचे भी गुणा कर लेंगे cot A minus cosec A, ऐसा। अब ए क्या बन जाएगा, यहाँ पर इतने के साथ में इतने का गुणा करो, उसके बाद इसमें इसको गुणा कर देना, तो ये हो जाएगा a plus B into A minus B, मतलब A square minus B square, और ए मिल जाएगा minus cot A minus cosec A, ऐसा हो जाएगा। और इनका, इनका गुणा इनके साथ करेंगे तो ये हो जाएगा कॉट ए, Cot A minus cosec A का होल स्क्वायर और यहाँ पर भी plus cot A minus cosec A, ऐसा हो जाएगा। अब cot square A minus cosec square A, cot square A minus cosec square A, ये क्या हो जाएगा, इसका मान होगा माइनस वन, तो ये माइनस जब अंदर जाएगा इसको कर देगा प्लस और इसको कर देगा माइनस और मिल जाएगा cosec A minus cot A. और छोड़ो, यहाँ पर cot A minus cosec A का गुणा करेंगे cot A plus cosec A में, तो A plus B into A minus B बराबर हो गया A square minus B square. Minus गुणा करके यहाँ कर लिए हैं, इनका आपस में गुणा करके ऐसे रख दिए हैं। और उसके बाद यहाँ पर cot square A minus cosec square A बराबर होगा माइनस वन, क्या होगा माइनस वन, और इस माइनस को अंदर भेजेंगे तो हो जाएगा minus cot A minus minus plus cosec A, और नीचे जो लिखा जाएगा वह रहेगा plus cot A minus cosec A और प्लस वन, और फिर लिखा है cot A minus cosec A. आगे देखेंगे, अगर हम माइनस वन को कॉमन कर लें, माइनस वन से ऊपर और नीचे गुणा कर दीजिए, कुल मिलाकर बस यही माइनस वन से कॉमन हम ले लेंगे तो ये माइनस वन बन जाएगा प्लस वन, ये माइनस बन जाएगा प्लस, ये प्लस बन जाएगा माइनस <coughs> और ये बन जाएगा प्लस। और यहाँ नीचे ये जो लिखा गया है पहले से cot A minus cosec A plus one, इससे हो गया कैंसिल, और यहाँ लिखा है cot A minus cosec A, कुल मिलाकर मिल जाएगा minus one by cot A minus cosec A. इतना आपको समझ में आ गया होगा। इस माइनस का गुणा नीचे कर लेंगे तो ए हो जाएगा one by cosec A minus cot A. अब इसका कर देंगे संयुग्मी से ऊपर नीचे गुणा, मतलब जो बीच में माइनस है उसका प्लस करके ऊपर और नीचे गुणा कर देंगे, तो ये हो जाएगा cosec A minus cot A गुणे cosec A plus cot A और नीचे cosec A plus cot A. अब यहाँ पे हो जा रहा है a minus b into A plus B, मतलब A square minus B square, एक से गुणा करेंगे तो वही रह जाएगा।
Cosec A plus cot A और नीचे cosec square A minus cot square A. अब आगे cosec A plus cot A को तो वहीं रहने दीजिए, cosec square A minus cot square A बराबर होता है वन, तो हो जाएगा cosec A minus cot A बटा वन। इसका मतलब है तो यही होता है ना, वन का कोई मतलब ही नहीं है, ए हो जाएगा काट ए, ओ सॉरी ए प्लस है, और यही क्या हमारा आर एच एस। एक बार फिर से देख लेते हैं, ये जो लिखा है cos A minus sine A plus one, cos A plus sine A minus one, तो साइन ए से अंश व हर दोनों में भाग करने पर कास बटे साइन, साइन बटे sine, one by sine, cos बटे sine, sine by sine, one by sine, तो कास बटे साइन हो गया काट, साइन साइन हो गया वन और वन बाई साइन हो गया कासेक। वही काम यहाँ पर भी कर दिए हैं, माइनस वन को पीछे कर देंगे, प्लस वन को पीछे कर देंगे। उसके बाद यहाँ जो नीचे लिखा गया है cot A minus cosec A, जैसे उदाहरण नंबर फिफ्टीन में हमने बताया था वैसे ही, तो ये है cot A minus cosec A, इससे ऊपर और नीचे गुणा कर देंगे। इसमें गुणा करेंगे तो A plus B into A minus B बन जाएगा A square minus B square minus से इसमें गुणा हो गया, इनको ऐसे ही रख लेंगे। Cot square A minus cosec square A बराबर होता है माइनस वन, और माइनस को अंदर भेज दिए हैं, प्लस बन गया माइनस, माइनस बन गया प्लस। अब यहाँ से हमने क्या किया, माइनस को कॉमन कर लिया है तो काट बन गया प्लस और ये बन गया माइनस और ये बन गया प्लस। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद ये ऊपर नीचे कैंसिल हो गया, मिल गया minus one by cot A minus cosec A, तो अब माइनस से नीचे गुणा कर देंगे तो ये कॉसेक आ जाएगा आगे, ये बन जाएगा पीछे और कॉसेक ए माइनस कॉट ए। अब इसके संयुग्मी माइनस का संयुग्मी प्लस से ऊपर और नीचे गुणा कर दिए हैं, यहाँ गुणा करेंगे तो A minus B into A plus B, A बन जाएगा A square minus B square, ये ऊपर बचा रह गया है तो cosec square A minus cot square A बराबर होता है वन, तो वन से भाग करेंगे तो cosec A plus cot A वही बचा रह जाएगा। यही हमको प्रूफ करना था, इतना आपको समझ में आ गया होगा। अब हम देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर फाइव का छठवां पार्ट। इसमें देखिए लिखा है under root one plus sine A by one minus sine A is equal to sec A plus tan A, ऐसा लिखा है। तो हमें पहले देख लेना चाहिए कि पूछ क्या रहा है। यहाँ पर पूछ रहा है sec A plus tan A, मतलब दोनों के नीचे कास है। सेक को लिखा जा सकता है वन बाई कास, टेन को लिखा जा सकता है साइन बाई कास, तो दोनों के नीचे कास दिया गया है। तो ये जो वन माइनस साइन ए है, किसी भी प्रकार से हमको इसको कास बनाना पड़ेगा, तब जाकर हम यहाँ रख पाएंगे। तो हम लेते हैं एल एच एस। जब हम लेंगे एल एच एस, देखिए जब हम क्वेश्चन के माइंड को पढ़ लेंगे तो फिर सोल्यूशन काफ़ी आसान हो जाता है। अब हमें नीचे कास बनाना है, वन माइनस साइन ए में वन प्लस साइन ए से गुणा करेंगे तब बनेगा sine one minus sine square A, और उसे करेंगे कास स्क्वायर ए, बस बात आगे बढ़ जाएगी। अब यहाँ पर हम लिखेंगे One plus sine A by one minus sine A. अभी देखिए कितना इजी और इम्पोर्टेंट सोल्यूशन है ये। अब यहाँ पर इसके संयुग्मी से ऊपर नीचे गुणा करने पर one minus one plus sine A गुणे वन प्लस साइन ए, अब ये ऊपर है और उसी से नीचे भी गुणा करना पड़ेगा, one minus sine A into one minus sine A, one plus sine A, one plus sine A से ऊपर वन प्लस साइन ए से नीचे भी गुणा कर दिए हैं, तो ऊपर बन जाएगा A plus B into A plus B, मतलब ए प्लस बी का होल स्क्वायर ए बन गया, और नीचे one minus sine A one plus sine मतलब A plus B into A minus B मतलब A square minus B square, और फिर आगे अगर बढ़ा दें तो ए बन जाएगा वन प्लस साइन ए का होल स्क्वायर और नीचे वन का स्क्वायर वन ही होता है, one minus sine square A. इसके बाद यहाँ पे ए बन गया वन प्लस साइन ए का whole square, one minus sine square A बराबर कॉस स्क्वायर ए बन गया ना। अब इसका स्क्वायर रूट लेंगे तो मिलेगा वन प्लस साइन ए, वर्ग का वर्गमूल लेंगे तो अंदर वाला मान मिल जाएगा। वही काम यहाँ पर भी है। अब हर का वितरण कर देंगे, one by cos A plus sine A by cos A, बस कास को ऊपर भेजेंगे सेक ए और साइन बाई कास हो जाएगा टेन ए, और यही हमारा क्या है आर एच एस। एक बार और, हम कैसे जान गए कि ऊपर वाले के संयुग्मी से मतलब कि नीचे वाले के संयुग्मी से ही ऊपर गुणा करना है। प्रायः क्वेश्चन में ऐसा ही होगा, जब लिखा रहेगा वन माइनस साइन ए तो वन प्लस साइन ए से ऊपर नीचे गुणा करना पड़ेगा, यहाँ अगर प्लस है तो माइनस से ऊपर नीचे गुणा करना पड़ेगा। 99% क्वेश्चन में ऐसा ही रहता है कि cos A minus sine A है तो cos A plus sine A से ऊपर नीचे गुणा करना पड़ेगा, तब जाकर वो सोल्यूशन सही से आएगा। यही ट्रिक है, यही जो है सोल्यूशन का जो आधार है, जो बेस, जो हार्ट है, वही है। अब हम देखेंगे अगला क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में एक ऐसा फार्मूला लगेगा जो फार्मूला आपके बुक में दिया ही नहीं गया है। उस फार्मूले को हम सबसे पहले यहीं लिख ही लेते हैं। तो यहाँ पर कौन-कौन से फार्मूले हैं वे, जैसे एक है one minus two sine square theta, ये होता है कॉस टू थीटा, और एक है two cos square theta minus one, ये भी होता है कॉस टू थीटा। ये दो फार्मूले अभी यहाँ पर यूज होंगे, आपके बुक में दिया नहीं है लेकिन उस टाइप का क्वेश्चन दिया है, इसलिए ये दोनों फार्मूले आपको लर्न रखने होंगे। अब हम लेंगे एल एच एस, क्या लिखेंगे एल एच एस।
एल एच एस यहाँ लिखा है sine theta minus two sine cube theta और नीचे two cos cube theta minus cos theta. अब साइन साइन दोनों में है, साइन कॉमन लीजिए, कॉस कॉस दोनों में है, कॉस कॉमन लीजिए। तो हम जब साइन थीटा को कॉमन ले लेंगे, यहाँ मिलेगा वन और यहाँ मिलेगा एक साइन चला गया, साइन क्यूब है, ये थ्री ना मत समझ लेना, ये क्यूब है, तो मिलेगा साइन स्क्वायर थीटा और नीचे यहाँ से हम कॉमन ले ले रहे हैं कॉस थीटा, एक कॉस थीटा चला गया तो मिलेगा कॉस स्क्वायर थीटा, ए चला गया तो मिलेगा केवल वन। देखिए किसी भी नंबर में वन का मल्टीप्लाई होता है, अब कॉस चला गया तो वन ही तो बचा है, ये तो हम बहुत बार पहले ही बता चुके हैं। अब यहाँ पर साइन थीटा बटे कॉस थीटा बन गया है tan theta, one minus two sine square theta बराबर क्या है, कॉस टू थीटा, और फिर नीचे two cos square theta minus one बराबर क्या है, कॉस टू थीटा। अब कॉस टू थीटा कैंसिल हो गया, क्या बचा, केवल बचा है tan थीटा, यही है हमारा आर एच एस। अब हम देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर फाइव का आठवां पार्ट। इसमें आठवें पार्ट में लिखा गया है sine A plus cosec A का whole square plus cos A plus sine A का whole square equal to proof करना है seven plus tan square A plus cot square A. काफ़ी इजी और इंटरेस्टिंग सोल्यूशन है इसका। इसमें हम जो है दो तीन फार्मूलाज का यूज करेंगे। देखने में तो बहुत बड़ा लग रहा है लेकिन सोल्यूशन काफ़ी आसान है, अभी देखिएगा। तो हम लिखते हैं एल एच एस, हम यहाँ लिखते हैं L H S sine A plus cosec A का होल स्क्वायर और यहाँ cos A plus sec A का होल स्क्वायर। अब एक फार्मूला हमको पता है बेसिक सा, बहुत ही आसान, कौन सा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, उसी का यूज करेंगे हम। ए प्लस बी का whole square is equal to A square plus B square plus two A B, है ना, टू ए बी, वही सेम फार्मूला यहाँ भी, तो हो जाएगा A square plus B square plus two A B, है ना। देखने में भी कितना बड़ा लग रहा है, फिर देखना भी कितना आसान हो जाएगा। साइन स्क्वायर ए को हम कॉस स्क्वायर ए के साथ में रख लेते हैं तो हो जाएगा sine square A plus cos square A. Cosec square A को हम बदल लेते हैं one plus cot square A में, क्योंकि यहाँ पर पूछा गया है। और साइन ए गुणे कासेक ए का मतलब होता है वन, दो गुणे एक हो जाएगा।
अब ए तो यहाँ चला गया है, सेक स्क्वायर ए को लिख लेंगे one plus tan square A, cos A गुणे सेक ए वन हो जाएगा टू इंटू वन। अब कितना फार्मूला यहाँ यूज किए हैं, यहाँ यूज किए हैं चूंकि कॉसेक स्क्वायर ए बराबर one plus cot square A, दूसरा यूज किए हैं सेक स्क्वायर ए बराबर one plus tan square A, तीसरा है साइन ए गुणे कॉसेक ए बराबर वन, इसको भी लिख लीजिए sine A into cosec A बराबर वन और कॉस ए गुणे सेक ए, ए बराबर भी क्या होता है वन। क्यों होता है भाई, उसका अपोजिट है, ऊपर नीचे कट जाएगा बस, और कोई बात नहीं है। फिर sine square A plus cos square A बराबर वन, एक और फिर काट स्क्वायर ए, दो एक के दो, फिर एक, फिर टाइन स्क्वायर ए, फिर दो एक के दो, जोड़ दो, एक एक दो, दो चार, दो छः एक सात, हो गया seven plus cot square A plus tan square A. यही चीज़ तो आया है। अब इसमें आगे पीछे लिखा गया है, चलिए हम भी ऐसा ही लिख देते हैं। टाइन स्क्वायर ए को पहले लिख देते हैं, काट स्क्वायर ए को बाद में लिख देते हैं। Tan square A plus cot square A, यही क्या है आर एच एस। कितना इजी सोल्यूशन है, है कि नहीं। देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव का नौवां पार्ट। देखिए इसमें लिखा है cosec A minus sine A into sec A minus cos A is equal to proof करना है one by tan A plus cot A. हमने अभी दो पद्धतियां आपको बताई हैं, एक होता है जो बड़े से छोटे की ओर चलते हैं, दूसरा होता है छोटे से बड़े की ओर चलते हैं। तो बड़े से छोटे की ओर चलना काफ़ी आसान होता है, इसलिए हम यहाँ पर शुरू करेंगे एल एच एस से। अब हम एल एच एस को लिख लेते हैं। एल एच एस लिखा है cosec A minus sine A into sec A minus cos A. Cosec A को आप बदल लीजिए वन बाई साइन ए में और साइन ए यहीं पर पड़ा रहने दीजिए। फिर इसको बदल लीजिए वन बाई कॉस ए में और कॉस ए को यहीं पड़ा रहने दीजिए। इसका गुणा यहाँ करिए, हो जाएगा one minus sine square A, sine गुणे साइन, नीचे आ जाएगा साइन ए, और यहाँ पर कॉस का यहाँ गुणा करिए one minus cos square A और यहाँ आ जाएगा कॉस ए। उसके बाद one minus sine square A बराबर होता है कॉस स्क्वायर ए बटा sine A, फिर यहाँ पे one minus cos square A बराबर होता है साइन स्क्वायर ए और बटा कॉस ए, तो एक साइन से एक साइन, एक कॉस से एक कॉस कट जाएगा, ऊपर मिलेगा cos A into sine A. इसको यहीं पर समीकरण एक मानकर छोड़ दीजिए। अब दूसरा पक्ष हम लेते हैं आर एच एस। इस तरह से हल करने पर काफ़ी आसान हो जाएगा। One by tan A plus cot A. तो आप एक काम करिए, इसको पहले साइन और कॉस में बदल लीजिए। जब इसको हम साइन और कॉस में बदल लेंगे तो ये मिलेगा one by sine A by cos A plus cos A by sine A. Sine का गुणा साइन में, कॉस का गुणा कॉस में, इन दोनों का आपस में हो जाएगा one by sine square A plus cos square A, इनका आपस में तो हो जाएगा cos A into sine A. यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ए जो है भाग का भाग है तो ये ऊपर चला जाएगा और मिल जाएगा cos A into sine A और नीचे sine square A plus cos square A बराबर वन। क्या मिल गया? Cos A into sine A. इसको लिख लीजिए समीकरण दो। हम देख रहे हैं समीकरण एक और दो दोनों बराबर है, एक और दो दोनों बराबर है। कहेंगे समीकरण एक एवं दो से क्या L H S equal to R H S. अब हम देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर फाइव का दसवां भाग। तो इसमें जो है दो क्वेश्चन का एक ही क्वेश्चन बना लिया गया है। One plus tan square A by one plus cot square A बराबर टेन स्क्वायर ए और one minus tan A by one minus cot A का होल स्क्वायर बराबर टेन स्क्वायर ए। ये दो अलग अलग क्वेश्चन थे, तो अब ये दोनों को एक ही क्वेश्चन बना लिया गया है। तो पहले हम शुरू करते हैं इससे, इससे शुरू करेंगे इतना लाएंगे, फिर इससे शुरू करेंगे इतना लाएंगे और तीनों आपस में बराबर दिखा देंगे, पूरा प्रूफ हो जाएगा। तो हम कहेंगे यहाँ पर, यहाँ पर ऐसे ही लिख लीजिए, अब एल एच एस तो कुछ बचा नहीं, यहाँ पर या यहाँ ही लिख लीजिए, बस कुछ नहीं। One plus tan square A by one plus cot square A. अब one plus tan square A बराबर होता क्या है? Sec square A. One plus cot square A बराबर होता है कॉसेक स्क्वायर ए। इसे लिखेंगे one by cos square A और इसे लिखेंगे one by sine square A. जब भाग को गुणा में बदलेंगे तो हो जाएगा साइन स्क्वायर ए बटा एक गुणे एक बटा कॉस स्क्वायर ए। अब साइन स्क्वायर ए बटा कॉस स्क्वायर ए, ए बन जाएगा टेन स्क्वायर ए, यहीं पर करके छोड़ देंगे। तथा अब दूसरा भाग ए लिखा गया है one minus tan A by one minus cot A का होल स्क्वायर, इतना लिखा गया है। अब जब यहाँ हम लिखेंगे तो इसको चाहे तो आप अलग-अलग लिख लीजिए, और नहीं तो सबसे आसान तरीका है कि यहाँ पर a माइनस बी का होल स्क्वायर करके a माइनस बी का होल स्क्वायर यहाँ नीचे करके दोनों को करके तब आगे बढ़िए। यहाँ पर साइन बटे कास करके भी किया जा सकता है, दोनों तरीके से आसान है। तो हम पहला तरीका अपनाते हैं, हम लिखेंगे वन माइनस टेन ए का होल स्क्वायर और नीचे लिखेंगे वन माइनस कॉट ए का होल स्क्वायर। अब ए माइनस बी का whole square, A square plus B square minus two A into B, नीचे A square plus B square minus two A B, ये हो गया। वन का square one plus tan square A minus two tan A, नीचे one plus cot square A minus two cot A. अब ये one plus tan square A बराबर होता है सेक स्क्वायर ए, और आगे बढ़ाएंगे माइनस टू टेन ए, और नीचे जो है cosec square A minus two cot A. इसके बाद फिर आगे बढ़ जाएंगे, ए लिखा है सेक स्क्वायर ए, चलो इसको बदल लेते हैं और लिख लेते हैं one by cos square A minus two, tan को बदलेंगे sine A by cos A, और नीचे इसे लिखेंगे तो one by sine square A, और ये हो जाएगा minus two cos A by sine A. क्यों ऐसा हो गया ना। अब क्या करना है, यहाँ पर एक साइन ज़्यादा है, यहाँ पर एक कास ज़्यादा है, तो इसका गुणा यहाँ कर लीजिए, तो हो जाएगा one minus two sine A into cos A, और नीचे मिल जाएगा कॉस स्क्वायर ए। फिर यही काम यहाँ पर भी कर सकते हैं, तो ए हो जाएगा one minus two sine A into cos A by sine square A. अब क्या करना है, इससे ए वाला कट जाएगा, थोड़ा सा ऊपर नीचे कर लीजिए, two sine A into cos A by cos square A. भाग को जब गुणा में बदलेंगे तो ये बन जाएगा अंश में, और नीचे हर आएगा two sine A into cos A. इससे कट गया और साइन स्क्वायर ए बटे कॉस स्क्वायर ए, ए मिल चुका है टेन स्क्वायर ए। यहाँ से एक और तरीके से हम कर सकते थे, यदि आप साइन और कास में बदल के करना चाहते हैं तो साइन बटे कास कर लीजिएगा, कास का गुणा यहाँ हो जाएगा, cos A minus sine A आ जाएगा और यहाँ sine A minus cos A आ जाएगा। बात वही एकदम होगी और नीचे मिलेगा। चलिए देखिए यहाँ से भी करके दिखा देते हैं आपको। जैसे यदि हम यहाँ से करना चाहें तो इसको कर लेंगे हम one minus sine A by cos A और one minus cos A by sine A. एक ही क्वेश्चन के हल करने के कई तरीके होते हैं, होल स्क्वायर कर लेते हैं। कास का गुणा यहाँ कर देंगे, मिल जाएगा cos A minus sine A का होल स्क्वायर और नीचे मिलेगा कास स्क्वायर ए। यहाँ पर गुणा कर देंगे तो हो जाएगा sine A minus cos A का होल स्क्वायर बटे साइन स्क्वायर ए। अब आगे समझ लीजिए, यहाँ से यदि हम माइनस को कॉमन कर लेंगे तो माइनस का स्क्वायर प्लस ही होगा और साइन ए माइनस कास ए ऊपर भी बन जाएगा। तो sine A minus cos A का whole square, sine A minus cos A का होल स्क्वायर कट जाएगा, साइन ऊपर चला जाएगा, साइन स्क्वायर ए बटे कास स्क्वायर ए बन जाएगा टेन स्क्वायर ए। तो वहाँ से भी हम हल कर सकते हैं और यहीं पर भी हल हो चुका है। तो आप देख लीजिए इतना सोल्यूशन क्वेश्चन नंबर फाइव का दसवां ए हो चुका है। यदि एक्सरसाइज 8.4 अच्छी तरीके से समझ में आई हो, इसका जो सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन था पांचवा, इसके दस भाग थे, अच्छे तरीके से समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के पास शेयर कीजिए। यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।